हमने हमारे प्रिवियस सेशन में हमारा चैप्टर फोर्स और प्रेशर को कम्प्लीट कर लिया था और आज हम हमारे इस सेशन में एक न्यू चैप्टर फ्रिक्शन की स्टार्टिंग करने वाले हैं गती सेशन में को पौइं चैप्टर का हूं सबसे पहले ऊपके सामने आता है आपका जो चैप्टर फ्रिक्षन तो तो यानि आपको सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि फ्रिक्ष्न क्या है तो जब हम को फोर्सवाला चैप्टर हमने स्टेड़ी किया था तो हमने उसमें त connection फ्रिक्षन का Fill friction friction force पड़ा था तो उसमें आपको बताया था कि friction हमेशा यह frictional force जो है वो हमेशा move करते हुए object पर ही लगता है और किस direction में लगता है अगर आपका object is direction में right side motion कर रहा है तो उसपर friction जो force लगएगा वो लगेगा left side आप फोर्स कहां लगा रहे हो राइड डायरेक्शन में फॉर्स लगा रहे हैं तो मोशन भी यह मूव जो करेगा औब्जेक्ट वो राइड डायरेक्शन होगा लेकिन उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक फॉर्स लगता है जिसे हमने कहा था फ्रिक्शन फॉर्स तो आपको प्रिक्शन प्रिक्शन फोर्स लग रहा है इसमें यह किन-किन फैक्ट पर में तो देखitating में आपका । जो फस्ट पॉइंट रहे वह आपका फस्ट पॉइंट रहेगा मेंक गो friction and second point आपका रहेगा अभी मैंने आपको मीनिंग का नॉर्मल मीन बता दिया कि जिस डियरेक्शन में आप फोर्स लगा रहे हैं उसी डियरेक्शन में मूव करेगा बट जो फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा वो कहां लगेगा अगर उब्जेक्ट राइट डियरेक्शन में मूव करने होते हैं यानि जो भी कर रहा है उसको रहें मूव करते हैं तो रहना चाहेगा तो अगर क्या मूव कर रहा है उदंने हना हो रहा है तो शकरना वोख रहे स्पेड कर रहें सेर्मां से जो friction है वो क्या कर रहा है motion को resist कर रहा है उसका मतलब उसको रोकने की कोशिश करता है तो हम सबसे पहले इसमें पढ़ेंगे meaning of friction हमारा इसमें second point जो रहेगा वो रहेगा causes of friction causes of friction and third point हमारा इसमें रहेगा वो हम पढ़ेंगे factors affecting कि यानि कौन-कौन से ऐसे factor है जो friction को affect करते हैं यानि जिसके कार्ण friction कम हो जाता है या ज्यादा हो जाता है उसके कैसे उन factors का effect होता है वो ऐसे कौन-कौन से फेक्टर हम इसमें पढ़ेंगे factors affecting friction जो फोर्ट पोइंट हमारा इसमें रहेगा वो रहेगा types of friction कि यानि friction जो है वो कितने types का होता है और फिर जो हम इसमें पढ़ेंगे next point हमारा रहेगा इसी chapter में types of friction में हम total इसके जो types पढ़ेंगे वो रहेगा static friction sliding friction rolling friction and fluid friction और फिर next point जो हमारा इसी के अंदर आएगा हमारा next point आएगा कि friction एक necessary evil बोला जाता है friction को friction necessary evil अब इसको necessary evil बोलने का reason क्या है यानि necessary evil जो आपको point रहेगा उसमें हम देखेंगे कि इसके advantage भी है और disadvantage भी है कुछ हमारे daily life के कुछ work ऐसे हैं जहां friction होना बहुत compulsory है अगर friction नहीं होगा तो work नहीं हो पाएगा और कुछ work ऐसे हैं जिनमें friction के कार हमें loss होता है तो उन points को हम इसी में पढ़ेंगे हमारा जो next point रहेगा वो रहेगा friction A necessary evil इसमें हम क्या पढ़ेंगे friction के इसमें हम पढ़ेंगे advantage and disadvantage of friction और फिर जो हमारा इसमें next point रहेगा यानि friction is a necessary evil इसमें हम उसके advantage और disadvantage के बारे में study करेंगे कि कैसी कौन सी conditions है जहां पर friction होना बहुत compulsory है फिर हम इसमें पढ़ेंगे कि आप ऐसे कौन से ways के थुरू आप friction को बढ़ा सकते हैं या गटा सकते हैं यानि friction को आप increase भी कर सकते और friction को आप decrease भी कर सकते हो तो आप ऐसे कौन सी conditions apply करोगे जिससे friction कम या ज्यादा हो जाए तो इसमें हम next point जो हम इसमें पढ़ेंगे वह हमारा next point रहेगा ways to reduce friction यानि आप ऐसे कौन सी conditions apply करके friction को कम कर सकते हैं हम अब देखो friction को कम करने के जुरत क्या पड़ी क्योंगी कोई object आप चाते हो कि वह करता रहे अगर वह friction के कारण वह रूखेगा तो अब कौन सी conditions apply करोगे कि friction जो है कम हो जाए तो वह इस चीज में हम पढ़ेंगे फिर हम seven point पढ़ेंगे ways to increase friction यानि ऐसी कौन सी conditions apply करोगे जिनसे आप friction को बढ़ा दोगे तो टॉटल हम इस चैप्टर में पॉइंट्स की study करेंगे यह सारे जो पॉइंट्स हमारे रहेंगे वो इसी चैप्टर में हम complete करेंगे तो जो introductory session था हमारा उसमें हमने total friction के जितने पॉइंट्स हम चैप्टर में पढ़ेंगे वह हमने देख लिए हमारे नेक्स चैप्टर में इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे stay happy keep study okay thank you कर दो